दो थावाँ थे गुरु अरजन देव जी थे गुरु तेक बादर सहिव जी महराज मां दा जिकर ज्यादा कर देने माही धन पायो हर नाम एमा अरीदे नामदा धन प्रापत हो गया गुरु तेक बादर सहिव माही मन मेरो बसना एमा ए मन वस देचने गुरु अरजन देव जी महराज ने सेकड़े शबद इस तरह देव चारन की तेने माही मेरे मन को सुक बहुत दुख दी चोट दे समय के लिए अगर कोई याद आंदा है तो माह आंदा है माह शबद लिग लिए रिष्टा बड़ा गहरा है यह मैं किसे वक्त फिर खुलासा करांगा मनुखी बच्चिच नवे फिसदी माह हों दिए धार्मक ग्यानियान है पिता दे एक्सीड जो है संबंद नो कोई बहुत गैरा नहीं मने है एक्सीडेंटल के अंदे ने संबंद कोई खास नहीं है मनुखी बच्चिच नवे फिसदी माह होती है इस विशेड होती किसे वक्त फिर में दोरा मांगा थै इस वश्चिच बहुत गैरी चोट लग जाए मौ माह निकल जाए माही मन मेरो बसना है जब यासूदा ते सादूदी सब तो वड़ी पीड़ा की है सब तो वड़ा दुख की है मन नहीं टिक दा यह सब तो वड़ी पीड़ा है यह पीड़ा अगर किसे को लहा है तो धार्मक पीड़ा है इदी समस्या धार्मक है ति आप सुनके हैरान होगे धार्मक पीड़ा जैसे होर कोई पीड़ा ही नहीं है सब तो बड़ी पीड़ा है तुसी आखोगे इतनी बड़ी पीड़ा है हाँ इतनी बड़ी पीड़ा है जगत दिछ को जितनी वड़ी पीड़ा धार्मक है और भगत लंग देना है इसनों मैं इसतरा ब्यान करदाऊना पर सोत दी पीड़ा जनतां कोई इस्तरी मान नहीं बन सकती अपने तन देचाऊं एक होर तन नो जनम देना है तो शरीरक पीड़ा तो लंगना पेंदा है लंगना पेंदा है रभी नियम अपने मन देचाऊं नम देना है मन तू जोत सरूप है बड़ी वड़ी मानसिक पीड़ा तो लंगना पेंदा है जितने गहरे मानसिक संताब तो भगत लंग देने आम बंदियानों जद सारी एवी में अर्ज कर दें मुस्कराहट फूलंग देने ओ दुख के नंक है चलो मैं एवी थड़ी सामड़े रख दे हैं पाई गुर्दास्ची ने एक सवईया लिखे है पाई साब पाई गुर्दास्ची थाँ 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 थे भाई गुर्दास्ची ने जिड़े जिड़े शबद गैरे गंबेर ने उनना दे अर्थ कीते ने कुछ डेड़ सो शबदां दे अर्थ उननाने कबित सवईयच ते बारा देज कीते ने इस वास्ते आद काल तो भाई साब जीra बाणे नो कुन्जी कहएं देने कुन्जी कह उन्दी टाले नो खोलन वास्ते जिस शबद नो खोलना बड़ा अँख है ती झिस शबद नो खोलना बड़ा अँख है जैसे पौन गुरु पाणे पिता माता धर्त माता हैरानगी होवेगी गुरुनानिक पमन गुरु केंदिन हवान गुरु केंदिन ऐसा क्यों पाई गुरु दास ने खोले है पमन गुरु गुरु शब्द है वाहिगुरु जब मंत्र सुनाया तर्ती माता महत कर ओत पोत संजोग बनाया बोलना पवन करके देही माठी बोले पवन हवा नाभी नल टकरांदिये ज़द बोलन दा ख्याल पैदा हुदा है ना पवन नाभी नल टकरांदिये उत्वों आवाज उठ दी उनू के जिन परा उ अव हिरदे तक पहुंच दी इनू मिल देने अखर इनू के जिन बसंद दी एक कंठ तक पहुंच दी पूरा वाक बन जाएंदा है नो के जिन मदमा जबान ब्यान कर देन दी इनू के जिन बैकरी पर जैसे शेनाई मुरली कुछ सास जैसे हार्मनियम पमंदि चोटनल जो है वजदेने बोलदेने जिन्दगी दा सास भी पमंद करके बोलदे देही माटी बोले पमंद संसारनल संबंद जोड़देने बोलके जिते संबंद ना developed मनुख कहे दें दे हैं उत्षे साड़ी बोल चाल नहीं है संबन्द ते बोल चाल दे होंदे एक स्याना मैमान एक दिन देच अंदाजा ला लेंदे है वक्ती तौरते पती पतनी दे संबन्द टुटे होई ने क्यों? बोल दे ही ने वेखदा ते दुश्मन भी दुश्मन नुए बोल दा ने है स्याना मैमान अंदाजा ला लेंदे दो भिरावान दे संबंद ठीक नहीं क्यों? बोल दे ही नहीं संबंद बोल चाल देंदे इपयो पुत्तर दे संबंद ठीक नहीं क्यों? बोल दे ही नहीं संबंद बोल चाल दे खड़ें जिते संबंद बहुत गूड़े अवन बंदा कह दें दें उत्थे साड़ी बोल चाल बड़ी ज़्यादा है चंगी कह दें दे संसारनाल रिष्टा जोड़दा है बोलके निरंकारनाल भी रिष्टा जोड़दा है बोलके बिना बोलना रबनाल भी मनुक नहीं जुड़ सकता मोहों के बोलना बोलिये जित सुन दरे प्यार है कुछ ऐसा बोलना जिए बोल दे जाईये ते प्रभूनाल संबंद जुड़ ज़नता है तो बोलना ते पमन करके इस वास्ते तत्ता दे चाहूं धन गुरू नानिक देवजी महराजी के ओन पमन गुरू है बोलन हार परम गुरू एही बोलन करके संबंद जोड़ देने गुरू दा कम कि पामेखून दा रिष्ता हुवे पर बोल चाल नहों हुवे तू संबंद निहें बोलना पवन करके इस वास्ते धन गुरु नानिक देवजी महराज कहने ने पवन गुरु है भाई गुर्दास इस तरह दे शब्दानों खोल देने इस स्वास्ते गुरु अर्जन देव जी महराज दे मुखारबिन तो ही निकल गया सी आई जी थवड़े बोल ते कुझी ने गुरु अर्जन देव जी महराज दे समें तो ही भाई गुर्दाश सीदी बानी नो कहने न कुझी कोई शब्दा नो खोल दी गया कितनी गहरी पीड़ा है, कितनी वड़ी पीड़ा है, धार्मक पीड़ा जग्या सूध अंदर पैदा हो जान दी उस पीड़ा नो ना तोले ब्यान कर देने मैं एक दफ़ा फिर अर्च कराँ पर सूध दी पीड़ा तो लंगे बिना कोई इस तरी मा नहीं हो सकती विद्वान के देने सिर्फ बच्चे दा जनम नहीं होया, मान दा भी जनम होया है पहले सिर्फ एक औरत सी, मान नहीं सी सिर्फ इस तरी सी, मान नहीं सी बच्चे दे जनम देनाल, बच्चे दा जनम ते होया है मान दा भी जनम होया है, ओ मान बन गई ये पर सूत दी पीड़ा तो लंगे बिना कोई इस्त्री मान नहीं बन सकती मान सिक पीड़ा तो लंगे बिना कोई भी संत नहीं बन सकता कोई भी भगत नहीं बन सकता बड़ी बड़ी पीड़ा तो लंग देने और रह न सकां बिन देखे प्रीतमा मैं नीर वहे वहे चल लेजिए यह पीड़ा किन्ने का है भाई गुर्दास जिकर कर देने अगन जरत जल बूड़त सरप ग्रसे सस्तर अनेक रूम रूम कर गात है ध्यान देना अगन जरत जीमदा जागदा मनुख किदरे बल्दी अगदिछ गर जाए ज्वाला मुखी अग ते जिन्दा मनुख अगदिछ गरे कितनी पीड़ा मारा जियां किदरे चिनगारी हाथ ते पह जाए सारा जिसम ही अगदिछ गर जाए वो पीड़ा व्यान की ती जा सकती है भाई साब के जिन आगन जरत जिन्दा मनुख जो अग दिछ जले ते ओजडी पीड़ा है कठी करिए अगन जरत जल बूडत बहुत गेरे पाणी दिछ डुबरे आवे बचन दा कोई साधन ना होए ते डुबदेयां डुबदेयां जो शरीरक ते मानसिक पीड़ा हों दिए पाणी साधन ओवी कठी करिए अगन जरत जल बूडत सरप ग्रसे कोबरा नाग फनियर सप डंग मार दे ते जहर चड़नी शुरू हो जाए उस नाल जो शरीरक ते मानसिक पीड़ा हों दिए पाणी साधन एवी कठी करिए अगन जरत जल बूडत सरप ग्रसे सस्तर अनेक रूम रूम कर गात है अनेका तरां दे सस्तरां दे नाल रूम रूम जखमी होए रूम रूम दे चौँखोन वगरे होए उजड़ी पीड़ा है वो भी कठी करिए एक पंक्ती दिच इतनी पीड़ा दूसरी बिर्था अनेक अपदा अधीन दीन गत ग्रीखम और सीत बर्खमायन इस परात है बिर्था अनेक लोड़ां ते बहुत सारी आवन पर पूरी इकवी ना होए बड़िया लोड़ां है पूरी इकवी नहीं हो रही एदेनाल शरी रखते मानसिक जो पीड़ा हों दी पाहिस साब केंदेन ओभी कठी करिए त्यांदेना बिर्था अनेक अपदा अधीन दीन गत शरीर देच कोई भ्यंकर रोग होए ते उस देनाल बड़ी पीड़ा होए यह भी कठी करिए अधीन दीन गत पराई अधीनगी देच रेना पेरे होए ते बिना कसूर तो गाला खानिया पेन बिना कसूर तो डाट खानी पे कसूर भी नहीं कीता ते डाट कोई गलती भी नहीं कीती ते गाला अधीन दीन गत इस दीन गती देच जो मानसिक पीड़ा हों दीए पाहिसाब के इन एवी कट्छी करेगे बिर्था अनेक अपदा अधीन दीन गत ग्रीखम और सीत बर्खमाएन इस परात है गर्मी सरदी ते बारश तो बचन दा कोई उपरा लाना होगे दिन रात गर्मी चरेंञात पहरे होगे दिन रात सीत लेहर दे ठिटढ़्दा पह ओवे ते दिन रात बर्साद दे चरेंञात पहरे होगे एदेन अल जो शरीरक ते मानसिक पीड़ा उंदीए तीसरी पंक्ती गव देज बदू बंस बिस्वास बद कोट हत्या तृष्णा अनेक दुख दोख समगात है गव नू मारना, भगत नू मारना, कुल घात करना, विश्वास घात करना अकिरत घण हो जाना, गुर द्रोही हो जाना इस तरह दे पापां दे नाल जो मान सिकलेश पैदा हो जाना हर पाप मान सिकलेश पैदा करता है पाईस साब के दिने, इस पीडा नो भी कठा करीए तिन पंक्तियां दिच, इतनी दर्द पीडा दे खिकर करके चोथीच केंदेने अनक परकार जोर सगल संसार सोधे मैं संसार दे सारे दुख पीड़ा दर्द कठे करके देख ले अनक परकार जोर सगल संसार सोधे पिया के विछो पल एक ना पुजात है पर मातमा दे विछोडे दा जड़ा एक पल है ते ओदेच जड़ी पीड़ा होंदी ये सादो नो पाई साब के ने सारी पीड़ा एक पल दे समान भी नहीं है कुछ भी नहीं है तो उन तुसी खुद अंदाजा लगाओ संद कितनी पीड़ा तो लंग देना एक इतिहास गाथा याद आ रही है अनन्दपुर साब दी किले देओ ते धनगुर गोविन सिंग जी माराज अधी रात नू टैल रहने ते रात भी मसे अदी अपने ख्यालां देच मस्त अपने धुन देच लीन टैल रहने टैल देयां टैल देयां सद्गुर दे कन्ना देच होकें दी अवाज आई होके ते होके भी छोडे तो निकल देन होके दुख तो निकल दे सद्गुर भी हैरान हो गया दीर आद्दा वकत होकें दी अवाज कन्न देच कौन हो सक्दै इह आवाज जिस पासे आ रहे सी पाथ से उसे पासे चलता है घुप हंदेरे दिच कोल जाके जद देखने गोर नाल ये ते भाई नंदलाल है ये बैठा है ते नंदलाल नों में महसूस होया मेरे नेड़े कोई आजा है कोई है उस अंदेरे दिच बहुत बगार खोल खोल के अखां देखे या तो मस्तक कदमां ते रखे या खड़े हो गए कुछ बोले नहीं धन्गर गौबिन सिंग जी महराज दे मुकार बिन तो दो बॉल निकले नंदलाल तो मैंनों दसेंगा इस सारा आसमान मैंनों काला क्यों दिखाई दे रहे है ते नंदलाल केंदर महराज मैं प्राकर्तिक खोजी नहीं है बाव सैंटिस्ट नहीं है विग्यानक नहीं है एक शायर हां कवी हां ते थ्वड़ा निमाना सेवक मैं नहीं दस सकता सत्गुर केंद लगे तो कबूल कर ले आए कि शायर है कवी है शायर दा तखयल हों दा है कवी दी कल्पना हों दी तू अपनी कल्पना दे अधारते दस आसमान दा रंग काला क्यों है कल्पना तखयल अपनी कल्पना दे अधारते दस क्यों कि तू इतना कबूल कर ले है कि तू शायर है तू कवी है तो अपनी कल्पना नो अधार बना के दस ए आसमान में नो काला क्यों दिखाई दे रहे ए काला क्यों है उन भाई साथ दस देने रंगश कबूद कर दिले अज पुर सुरार साख्त अज बसके दूदे आहे मन अज आसमा गुजस्त एह मेरे पाथशा मेरे तडपे और ये हिर्दे चाऊं जड़े हौके निकले ने ओ जद आसमान तक पहुंचे ने उना नहीं साड़ के काला की था माराज ने गल्वकडी चले ले इतनी पीड़ा चू लंग रहे हैं इतनी बिरहे दी पीड़ा चो लंग रहे हैं किसे वक्त मैं जिकर करांगा जितनी पीड़ा चो एक संत लंगदाम संसारी नुकी पता है कुछ भी नहीं पता ये ते लागी होई सो जाने पीर राम भगत अन्याले थी कभीर के निने पीड़ा कदी होईयो बेते जानो ब्यंकर पीड़ा है मैं फिर अर्श करांग अपने विच्वई प्रमात्मानों जनम देना है मन तूँ जोत सरूप हैं अपना मूल पचान मैं एक दफा फिर दोरा देया पर सूथ दी पीड़ा तो लंगे बिना कोई स्त्री मान नहीं बन सकती मान सिक पीड़ा तो लंगे बिना कोई संत बगत नहीं बन सकता संसारी बनिया रहेगा संसारी पीड़ा मामूली होंगी बुलान देवी बड़े सादन ने अध्यात्मक पीड़ा बड़ी पर्बल है मन जीता सूरा है जो अपने मन नो जित लेना है सूर बीर है माहान है ते जोद महां बल सूर ते नमे राम रिया भरपूर कमजोर बंदियां दे कमने है बड़ा साहस चाहिद है बड़ी हम्यत चाहिद है उस तो पहले समझ चाहिद है समझ दे मिलने आई पीड़ा शुरू हो जाना दी क्यूंगो और संसारी नहीं रहे जाना जग्यासु होगे ते हून सरफ जग्यासु नहीं साधू होगे साधू ते जग्यासु ये टो में बड़ी परबल पीड़ा चुलंग देना मन जिसने जितले है इस सूरवीर है महान है मन जीता सूरा है सुन्दर है गुणवान खुबसूरत कौन है खुबसूरती दोतर हैं दिये मन दी तन दी तन खुबसूरत है मन खुबसूरत नहीं इन्हों के ने शकल सूरत ठीक है सुभाव ठीक नहीं है सूरत ठीक है सीरत ठीक नहीं है दो तरह दी खूबसूरती हैं दी है एक खूबसूरती संसार नो चंगी लग दी है एक खूबसूरती निरंकार नो चंगी लग दी परमातमा नो चंगी लग दी आप सवारे मैं मिलें मैं मिलें आँ सखोए फरीदा जे तू मेरा होई रहे सब जगत तेरा होई एक दफ़ा तू अपने आपनो शिंगारते सई सवारते सई सवारा जगत तेरा है मैं ते तेरा हां फिर सवारा जगत तेरा है तन्दी खुबसूरती टे संसार रेज़ दाया और खुबसूरती बहुत वड़ी परभावत कर दिये यह भी मैं अरच करते हूँ इस दा बड़ा भारी जिकर है गुरुगन साब जी महराज देज़ सीरत कदी कदाई ऐसा हुँदा है सूरत भी ठीक हुए सीरत भी ठीक हुए सुभाव भी पवित्तर है और शकल सूरत भी ठीक है कई दफ़ा ऐसा है सूरत ठीक नहीं है सीरत ठीक है कई दफ़ा ऐसा हुँदा है सूरत ते बहुत अच्छी है सीरत किसे कम देए सुवाव ठीक नहीं है इस ते उते विद्वाना ने लिखे आते बहुत कुछ है पर तुछ मातर में अर्ज करा सूरत भी ठीक होई सीरत भी ठीक होई इस तरह दे मनुक जगत दिचकदी कदाई हों दे नहीं ते जनाब हालिक अर्दू दा शायर होई केंदाई खुदाने हुसन नादानों को बक्षा जर्जलीलों को अकल मंदों को रोटी खुश्क और हलवाबख इलों को पेंज केंदाई तानन दा सौपन कई दफा मनुक दा मन उसे ची उल्ज के रह जांदाई ते मन सुन्दर बनाना यह ख्याली नहीं आंदा इह मन सुन्दर आपना हर नाम मजीठे रंग री कहिंदे ने दुनियान रा एक महान करोप मनुक सी वेद व्यास जिसने चार वेद लिखे बागवद गीता लिखी बविश पिरवान लिखेया वेदान शास्तर लिखेया पंजाब दे जिड़ा द्रियाए बियास है इसे रिशी दे ना आते इस तो एव भी पता चले के पंजाब भी सी पामे पंजाब दे अवगानियां दे नाम उनने नाम रखेया है पंजाब नाम तो पहले इस इलाके दा नाम सी मदर देश मदर देश तो भी पहले इस इलाके दाना सी सपद सिंदो सत द्रियाए पंजाब द्रियाए ते ए ने गागरा ते द्रियाए सिंद मिला के इनों केंदे सन सपद सिंदो इस इलाके दना सी चुंके बड़ा जर्खैस सी बड़ा जर्खैस इलाका पाणी करके मेदानी इलाका तो ना मदुर देश पह गया अगवानियां दा जद कवजा होया इना ने फिर पांच द्रियावान उस सामड़े रखके दो द्रियावान दी गिनती परों किती फरंटीर दी बाके जर्खैस इनना पांच द्रियावान दे अधारते पंजाब कह देता जिडा द्रियाव व्यास बगदै रिशिव व्यास देना ते इसी द्रियादे कंडे ने बैढ के इसने चार वेद लिखे बविश पराण लिखेया वेदांद शास्तर लिखेया भागवत गीता लिखी पर उस जमानें दा सब तो करूप बंदा सी अतियंत करूप पर उदे मन दे चो इतना सुन्दर ग्यान निकले है फिर अश्टा वकर तरेते युगदा पुर्श अश्टा वकर शरीर इस दा अठ अठ थावां तो टेड़ा सी लत्ना टेडियां बावां टेडियां गर्दन टेडि मौंडे भी दो में टेड़े सी कमर भी टेड़ी अश्टा वकर तो मुराद अठ बलसन अपनी जुगी ची बेठा रेंदा सी साधना करदा रेंदा सी जनक दा जड़ा राज गुरू सी उस दा लड़का सी और अठ शरीर देच बल होन करके बाहर काटने करदा सी बच्चे है रोला पादें देसान बच्चे पीछा करके तमाशा करन लग पें देसान बच्चे अनु की पता है यह आत्मा की है एक दिन के दरे घरदेच लोड़ पाए गई ते माँ ने अश्टावा करनो के आ तू अपने पतानो बुला के ले आ माँ दा होका चल पे आ द्वार पालनो पता सी संत्री सिपाईयानो पता सी ए राज गुरू दा लड़का है नहीं रोकिया जान देता है चला गया मैलाच दिवाने खासिच गया ति जैसे दाखल होया ना सारी विदवान एलकार वजीर हस्प है इस तो इन्नी गल्स सपष्ट होई कि राज गुरू दे लड़का कदी दिवान दिश नहीं आया सी अज पहली दफ़ा है सारी हस्प है दो बंदे नहीं हसे एक जनक नहीं हसे एक अश्टा वकरदा पिता नहीं हसे प्यों नहीं थे हसना नहीं से उन्हों थे तरस आया वे मेरे बच्चे दा मजा कुड़ाया जारे हस्दा मनुक होची गल्टे ताकत वर ते नहीं हस सकता कमजोर ते मनुक हसता है एवी मैर्ज करते है मनुक किदरे गल्टी कर जाए किदरे भूल कर जाए मनुक हस पाएगा उन्हों देख के हासा कमजोरी ते आउन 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 आ हासा ताकत वर ते नहीं आउन आ हासा आउगणा ते आवेगा हासा गुना ते नहीं आउँदा एवी मैं अरच कर दें मेले मनुक दे हासे भी बड़े मेले होनगे दूजियां दी मजबूरी ते हसेगा दूजियां दी कमजोरी ते हसेगा हस दे भगत भी ने पर अपनी कमजोरी ते रंग हसे, रंग रोवे, चुप भी कर जाए, परवा ना हैं किसे केरी, बाज सचे ना है, हर जन गुन गावत हसे हा, गुरु रामदास जी माराज केंदेने, परमातमांदा बंदा जद रबदे गुन गांदा है, सिफ तो सला करदा है, जब करदा है, सब तो पहले उसनों आउगन दिखाई देन, हर मनुख नों नहीं दिखाई देन, जपीशवर नों दिखाई देन, साधू नों दिखाई देन, पहले आउगन दिखाई देन, तो जी आउगन दिखाई देन लग पेने, ए साधू ने, हर मनुख नों दूजियां दे आउगन दिखाई देन, अप संत भगत दूजियानों उपर उपनों वेखदाए अपनेनों बड़ा गैरा वेखदाए साधना करनवाला साधू अपने नो बड़ा गैरा वेक दे तो गैरा वेक दे अपने इस आउगन दिखाई देने दूजियानो उपर उपर वेक दे तो दूजियान दे जो गुण दिखाई देने कभीर जैसा संत्वी कह उठे है कभीर सब ते हम बुरे हम ता जो भलो सब को हाद दो गई इक को ते मनुख है बनारस दे जो सब तो नेक है महान है उकेंदे में सब तो बुरा मैंनू छड के सारे ही भले है इस अतकतनी मन ले ये कैदे ये कभीर गलवद आके कर रहे है कथा ही नहीं ठीक कह रहे है तो इदा मतलब ये मन ले ये कभीर सारे हैं तो भैड़ा है कथा ही ये भी नहीं है कभीर दूजियानों उप्रों उप्रों वेखरे तो उप्रों उप्रों ते हर बंदा शरीफे महान है उपरों पृतिहर बंदा गुणवान है मनुख अगणान चुपांद है बड़े पड़दे पंद है मनुख ने जो कुछ चुपाया होवेगा ठीक नहीं होवेगा ये भी मैर्ज करते हैं मनुख ने जो कुछ भी चुपाया होंद है ओ ठीक नहीं होंद है मेंनों एक आप भीती याद आई जोद पुर्दी मेरा कलास फैलो सी रेलवे विश ड्रैवर सी एंजन चलनदा सी रेल दा किद्रे उन्हों पता चले या वी गुर्दवारेच मिस्कीन हो रही आयने हुफता रहने मेंनों मिलना आया वी बाईस सालां बाद किद्रे मुला का तो इस शकल सूरत उजदी भी बदल गई साड़ी भी खुल के उसने बीते समेधियां गल्ला की थी या दो दिन अच इतना खुल गया तीज़े दिन मैंनों केंड लगा गैने जी मैं थोनों एक राज दी गल्ल दसता अपने अज तक नहीं दसी कहिन दे न मैं मां बापनों दसी ना अपनी पतनी ना अपने बचेयां थोनों दसता पर एक शर्त है तुसी किसनों दसोगे नहीं मैं हाथ जोड के उसनों आखे मित्र मैंनों ना दसी क्यों मेरा अनबह है जड़ी राज वाली गल्लों दी चंगी नहीं हों दी मनों के गंदगी नों छुपांदा है गुणानों ते उपर लई फिर देना हर बंदे लई फिर देना जो कुछ छुपाया होएगा अनर्थ शकल सूरत मेरे एग्मगों बड़ी चंगी बनिय नळग है तो अपना राज मैनों ना दस मैं नहीं सुननना चांदा दूसरा में कोई वैदावी नहीं करना चांदा कंए कि मैं किसे नहीं दसांगा मैनों ना दस मैंनों केहले लिए हाद दोगे, थोड़े थी मैं इतना बरोसा प्या करदा, तोसी तना वैदा भी नहीं कर सकते, मैं के मितर गल नू गराई नले, राज तेरा है ना, तेरा राज है, तू अपने कुल नहीं रख सकता, तेरा राज मैं अपने कुल किस्ता ना रखाँगा, कुछ ते अकल तु कम मैं वैदावी नहीं की था, उन्हें दस दिता, ति दसन तो बाद केंड लगा, हुण मेरा हिर्दा होला हो गया, मैं कहा मित्रा हुण मेरा हिर्दा पहरा हो गया, तुम अपने अंदर दा बोज कड़के मेरे अंदर पा देता है, राज इक पत्थर हों दा है, बोज हों दा है, राज कोई चेंगी गल नहीं हो दि, मनुख ने जो कुछ भी ठीका छ्पाया होएगा, ठीक नहीं होएगा कबीर दूजय आनो उपनıntीर अपनी नो गैरां देख देनी तो जद भी कोई गैरां देखेगा बःत गैराईग चला जाया अगर साधना कि कर दा है पिछले जनम भी दिखाई देनगे कबीर नो दिखाई देन देन उसने जिकर कीता है किस वक्त मैं थोड़े सामने रखाँगा ऐसे घर हम बहुत बसा है यह दो बहुत सारे में घर बसा चुके है ऐसा पुर्ष अपने आपनों बड़ा गैरा वेखद है गैरा वेखद है तो अपने वीच आउगन दिखाई देन दूजे नो उपरों अपरों वेखद है तो उपर उपर ते हर बंदे को लगुणन है आम संसारी पता किस्तना वेख देन अपने नो उपनो उपनो वेख लें देन ते दूजे नो बहुत गैराई नल वेख देन सत्ता पीडियां तक बंड के रख देन यह भी मैं अरज कर दें नहीं कर देन पर्मातमा ने भी दुरगंद नो छुपाके रखे मनो कभी अज़ञा नो छुपांध है जिसते पड़ाअ पाया ओग़ा ओओ ठीक नहीं होग़ा ठीक नहीं होग़ा कभीर सबते हम बुरे वाकई ऐसा मन लेगे, नहीं, कभीर अपने आपने आपने गैरा वेख दें, दूजे आपने उपने उपने वेख दें तो सारी चंगे नहीं, गुर्णानिक भी एक दृष्टी कौन सानू दें दें, हम नहीं चंगे वचता, पर्णानिक तारे सुए, सड़ा कोई दावा ने ऐसी चंगे हैं, सड़ा कोई कहना नहीं, कोई बुरा है, हम नहीं कौई बुरानिक पर्णानिक तारे सुए, खेर मुक्तसर में अरज़ करा मुक्ता सारे हस पै हासा कमजोरी ते आउंदे अश्टावकर दे स्रीर जबल सन बहुत सारे जनक नहीं हसे कैं कोई संजीदा मिजाद पुर्ष सन दे अलू सन किसे दी कमजोरी ते हसना ए उना दा सुभा नहीं से ते पिता नो ते तरसा आया तुँ जोद सरूब है बड़ी बड़ी प्रगट होई अश्टावकर दे मूँत होई जनक होन हाथ जोड के पुछ देने रिशी जी इस सारे थ्वाड़ा टेड़ा सरीर वेक के हसे ने तुसी क्यों हसे है मुस्कुराहट थ्वानू भी आ गई है तुसी की वेक है अश्टावकर के देने राजन मेरे सरीर देच ऐठ बलने देखके हस पह तु मैं जो उन्त अन्दर जाती मारी ना दे मन देच हजारां बलने मुस्कराहट आगे उनकी करा मेरा तन टेड़ा है इना दे मन पेड़ने मेरे तन देच बल ने ये नंदे मन देच बल ये सिरफ तन वेखन वाले ने मन वेखन वाले होंदे ते मुनी होंदे मनीश होंदे ये तन वेखन वाले ने चमडा वेखन वाले ने राजन मेह ते समझेया सी मुनियां दी मैफिल होवेगी चमारांदी मैफिल है सिद्धा कह देता जनक नो कह देता इती चमारांदी मैफिल है चमड़ा वेक देने सरीर वेक देने जिड़ा ग्यान उस मैफिल देच अश्ठावकर ने जनक नो देता जनक ने अपना मस्तक कदमाते रख देता जैसे सिरी कृषन दी भागवत गीता है ना एक गीता अश्टावकर दी उनूं महां गीता कहें देने घट पर चलता है उपर चलत गट उथे अरजन प्रशन करदा है तो क्रिशन उत्र देने इथे जनक प्रशन करदा है अश्टा वकर उत्तर देने उत्थे सवालांदा जवाब देने वाला महान है क्रिशन महान है पर सवाल मामूली ने अरजन को उसरोता बहुत वड़ा नहीं सी इत्थे सवाल करने वाला महान है जनक, बड़ा स्याना मनुक, बहुत स्याना मनुक ऋच्छा वकर ने जवाब देता है नो आश्टा वकर महां गीता करके केंदेGold मैं पढ़के हैरान हुआ इन्ने उच्छे सवाल इस पुर्ष्ने कीते है जनक ने अच्छे सवाल अरजन कीते उस तो ही पता चल दा है जनक दी महानता दा धनगुरु गवरी सिंग जी महराजी कहने ने मन जीता सूरा है सुन्दर है गुणवान जेदे कुल रब्बी गुणने ओ खुब सूरत है जेदे कुल दया है सील है, समझन्म है, भाई चारा है मिठास है, मिलवर्तन है रस है, ग्यान है एक खुब सूरत है मन जीता सूरा है सुन्दर है गुणवान जब मन की थिरता भाई सार योग एहो जान समापती में करां जद मन टिक जाए तो सैव के दिन सत संग दा फल मिल गया नाम जपन दा फल मिल गया बाणी पढ़ना कर्म है मन दा टिक जाना ते फल है उते बाद इचो होएगा पहले किस तना टिक एगा इजड़ा कहेंगे निनना आम गुर्दवारेंज कहें देने निनन गुणी गया निवी मन नू टिका के बाणी पढ़ो गल्त कहेंदे ने इजड़ कहना चाहिदा बाणी पढ़ो ताके मन टिक ए असल गल ए मन नू टिका के नाम जपो टिक गया मन उसने जपना की उते लीन है मन नू टिका के नाम जपो नहीं नाम जपो ताके मन टिक जा मन नू इकागर करके किरतन करो गल्त किर्थन करो था कि मन इकागर हो है, मन नो इकागर करके किर्थन सुनो बिल्कुल गल्थ, किर्थन सुनो था कि मन इकागर हो है, मन इकागर था ते फल है, मन जीता सूरा है, सुन्दर है गुणवान, जब मन की थिरता भई, सार योग एहो जान, मन इक हो देयां मन मिट जान दे ते मन दे मिटदेयां प्रमात्मा प्रगट ओजनदए चुंके मन ही बाद है ते मन दे मिटदेयां प्रभू प्रगट होँदे इस स्वास्ते के आगे मन तु जोद सरूप है अपना मौल पचान, सत्संडिच जिसमनो के देंदर जगयासा पैदा हो गयी उदा मन जगया सू हो गया जड़ा साधना करंडग पे है उस साधू हो गया जड़ा चल चल के पहुंच गया ते मन मिट गया संत हो गया प्रमात्मा हो गया ते संत राम में बेदना भाई संत दे दर्शन राम दे दर्शन अब तो जाये चडे सिंगासन मिले हैं सारंग पानी, राम कवीरा एक भहे हैं, कोई न सके पचानी, अध्धा मिंट होर में लवान। इस जन में इस नहीं होएगा, अगल इस पठक भठक के होएगा, आज नहीं होएगा कल। हर मनोक दाएक कोई भविष है, कुछ भी भविष नहीं है बागी। बड़ी लंबी चोड़ी विचार धार है गुरुगरन सावदिच। संत होना, ब्रमगैनी होना, इस जन में चोबे, अगले चोबे, होर हजारां जनमा बाद होएगा, भविष इस दाएगे। जनने इस दाएगे इस भविष दी प्रापती नहीं है, बढ़कना बनी रहेगी। सद्गुर रहमत करन। सड़े मन दें अंदर जग्यासा पैदा होए, सिर्फ जग्यासा ही नहीं है। सादू बनी हैं, ब्रमगैनी बनी हैं, गुरमक बनी हैं, ताके गुरु माह नल कैदे उन मेरा अपनाई रूप है, खालसा मेरो रूप है खास, खालसे मैं हूँ, करो निवास, इतने विचारां परवान करनी हैं। टिकाओ नल आपने सर्वन कीता, सारें दा धनवाद, बोल चुक दीश्यमा, वाए गुरु जी का खालसा मेरो रूप है। कर दिधा बहुम झाल से कर से आपने सारें झाल झाल